नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। भविष्य पुराण के अनुसार पंचमी तिथि नागों को अत्यंत प्रिय है और उन्हें आनंद देने वाली है। इस दिन nag lok में विशिष्ट उत्सव होता है। पंचमी तिथि को जो व्यक्ति नागों को दूध से स्नान कराता है, उसके कुल में वासुकी, तक्षक, कालिया, मणिभद्र, ऐरावत, धृतराष्ट्र, कर्कोटक तथा धनंजय, ये सभी बड़े बड़े नाग अभय दान देते हैं। उसके कुल में सर्प का भय नहीं रहता। एक बार माता के शाप से नाग लोग जलने लग गए थे, इसलिए उस धा की व्यथा को दूर करने के लिए पंचमी को गाय के दूध से नागों को आज भी लोग स्नान कराते हैं। इससे सर्प का भय नहीं रहता है। आइए जान लेते हैं nag panchami की महान कथा के बारे में। एक बार राक्षसों और देवताओं ने मिलकर समुद्र मंथन किया। उस समय समुद्र से अतिशय श्वेत उच्च श्रवा नाम का एक अश्व निकला। उसे देखकर नागमाता कद्रु ने अपनी सौतन विनता से कहा कि देखो, ये घोड़ा सफेद रंग का है, परंतु इसके बाल काले दिखाई पड़ते हैं। तब विनता ने कहा कि न तो ये अश्व सर्वश्वेत है और न ही काला और न ही लाल है। ये सुनकर कद्रु ने कहा, मेरे साथ शर्त लगाओ कि यदि मैं इस अश्व के बालों को काले रंग का दिखा दूं तो तुम मेरी दासी हो जाओगी, और यदि नहीं दिखा सकी तो मैं तुम्हारी दासी हो जाऊंगी। फिर विनता ने यह शर्त स्वीकार कर ली। दोनों ही क्रोध करती हुई अपने अपने स्थान को चली गई। कद्रु ने अपने पुत्र नागों को बुलाकर यह वृत्तांत उन्हें सुना दिया और कहा कि हे पुत्रो, तुम अश्व के बाल के समान सूक्ष्म होकर उच्च श्रवा के शरीर में लिपट जाओ, जिससे उसके बाल काले रंग के दिखाई देने लगे, ताकि मैं अपनी सौतन विनता को जीतकर उसे अपनी दासी बना सकूं। माता की इस वचन को सुनकर नागों ने कहा, मां, ये छल तो हम लोग नहीं करेंगे, चाहे तुम्हारी जीत हो या हार हो, छल से जीतना बहुत बड़ा अधर्म है। पुत्र का ये वचन सुनकर कद्रु ने गुस्से में कहा, तुम लोग मेरी आज्ञा नहीं मानते हो, इसलिए मैं तुम्हें शाप देती हूँ कि पांडवों के वंश में उत्पन्न राजा जन्मजय जब सर्प यज्ञ करेंगे तब उस यज्ञ में तुम सभी अग्नि में जल जाओगे। इतना कहकर कद्रु वहां से चली जाती है। नागगण माता का शाप सुनकर बहुत घबरा जाते हैं और वासुकी को साथ में लेकर ब्रह्मा जी के पास पहुंचते हैं। तब उन्होंने ब्रह्मा जी को अपना सारा वृत्तांत सुना दिया। इस पर ब्रह्मा जी ने कहा, हे वासुकी, चिंता मत करो, मेरी बात सुनो। यायावर वंश में बहुत बड़ा तपस्वी जरत्कारु नाम का ब्राह्मण उत्पन्न होगा। उसके साथ तुम अपनी बहन मनसा का विवाह कर देना और वह जो भी कहे उसका वचन स्वीकार करना। फिर उसे आस्तिक नाम का विख्यात पुत्र उत्पन्न होगा। वो द्वापर युग में होने वाले जन्म जय के सर्प यज्ञ को रोकेगा और तुम लोगों की रक्षा करेगा। ब्रह्मा जी के इस वचन को सुनकर नागराज वासुकी और अन्य सर्प प्रसन्न हो गए और उन्हें प्रणाम करके अपने लोक में चले गए। यह वर ब्रह्मदेव ने सभी नागों को पंचमी के दिन दिया था और सौ वर्षों के बाद आस्तिक मुनि ने पंचमी के दिन ही नागों की रक्षा की थी। अतः पंचमी तिथि नागों को बहुत ही प्रिय है। पंचमी के दिन नागों की पूजा करके यह प्रार्थना करनी चाहिए कि जो नाग पृथ्वी में, आकाश में, स्वर्ग में, सूर्य की किरणों में, सरोवरों में, वापी कूप तालाब आदि में रहते हैं, वे सभी हम पर प्रसन्न हो। हम उनको बारंबार नमस्कार करते हैं। सर्वे नागाः प्रियंताम मे ये केचित पृथ्वी तले, ये च हेली मरीचिस्ता, येन्तरे दिवि संस्थिताः, ये नदीषु महानागा, ये सरस्वती गामिनः, ये च वापि तडागेषु, तेषु सर्वेषु वै नमः। इस प्रकार से नागों की पूजा करके ब्राह्मणों को भोजन करना चाहिए और स्वयं अपने कुटुंबियों के साथ भोजन करना चाहिए। प्रथम मीठा भोजन करना चाहिए, तदनंतर अपनी अभिरुचि के अनुसार भोजन करे। इस प्रकार नियमानुसार जो पंचमी को नागों का पूजन करता है, वह श्रेष्ठ विमान में बैठकर nag lok को जाता है। तो इस प्रकार से भविष्य पुराण में nag panchami की कथा का वर्णन किया गया है। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में जय nag devta, जय मां मनसा अवश्य लिखे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।